देखो है कितना सुन्दर लग रहा हमारे लोको मोडिम में आपको और प्लोसली नजारा दिखा देखा देखे अरे रुको भाई हमको जाने दो अगर पीछे देखिए गाड जी भी मजे से हस रहे हैं और हस हस के आपको ग्रीन फ्लैक भी दिखा रहे हैं तो आज हम लोगों को राजेद्रे नगर से निव डेली तक जाने वाली पट्टेला तेजस राजधानी एक्सप्रस को ड्राइव करने का मौका मिला है तो और मैंने सोचा कि चलो यह जर्मी आपको भी दिखा दिया जाए तो यहां भी आप लोग देख सकते हैं कि लगता है राइट साइड से कोई एक ट्रेन का क्रॉसिंग होने वाला यह दिखुए और व्याप सविन के साथ में हौंक मारती हुई यह कौन सा ट्रेन है हमसफर एक्सप्रस है यह तो मुझे भी बता है मैं एक बार देख रहता हूँ नियुट इनली गोड़ड़ हमसफर एक्सप्रस वीक्ली एक्सप्रस है 12350 शायद से इसका ट्रेन नमबर था मैं धंग से देख नहीं पाया तो इस यहाँ पे क्या हो रहा था यहाँ भी न मेरे को रेड़ सिगनल मिला था तो वहीं से हमने डिपार्ट करके हम लोग आगे बढ़ रहती है यह स्पीड हमारा इतना ज़्यादा स्लू है और हम लोग कि शिछ स्टेशन को लोग स्किप कर रहे हैं हमारीा स्प्रीमे ट्रेन है और वाके यहाँ left side में आप देखा गया एक और tracks है क्योंकि हमारे साथ-साथ जा रही है और अमने भॉन भी बजा रहे हैं क्या पता गईस आज हम लोगो पैनल रन भी देखने को मिल जाए क्योंकि यहाँ ट्रिबल ट्रैक्स आपको देखे सामने पता चली रहा होगा और यह देखिए मैंने अभी बोल के दिया यहाँ पर देखिए उनको मिला है वाब 7 गाजियाबाद का इसका रोड नमर है 37058 और यहां में आप लोग देखी सकते हो कितना बहतरीन तरीके से लोको मोड़ी को डेकोरेट किया गया है देखो है कितना सुन्दर लग रहा हमारा लोको मोड़ी में आपको और प्लोज दी नजारा दिखा जाता हूँ बिल्कुल रोज वाले जो स्टिकर्स है उनसे डेकोरेट किया गया है मुझे हैर पता नहीं है यह दीपेंट किसने बनाया है मुझे आइडिया नहीं है अगर आप सबको बता होगा तो मुझे ज़रा कमेंट से बताना बिल्कुल भी मत बूलिएगा बाकि यहां पर देखो यहां पर गार्लेंड बगेरा से इसको डेकोरेट करके रखा गया है साइड से भी और वाकि हमारा स्पीड कितना हो रखा है अभी स्पीड आप्रॉक्सिमेटली 66 किलोमेटर पर आवा का हमारा स्पीड है यह हम लोग पीछे के साइड में गई जा चुके हैं लगता किसी ट्रेन का अरे एक मिनिट डबन टू 417 वारन इसी न्यू डेली महामन एक्स्प्रेस अरे ऐसा तुम लग रहे है यह ट्रेन हमको ओवर्टेक करने के लिए आ रही है खेर हम लोग भी थोड़ना चोड़ देंगे इसको यार हम लोग भी फूरा फुल पावर लगा चुके हैं एक्सलेरेशन के लिए आपको देख सकते हैं हम लोग फ्रॉटें को पूरा 87 पर संब कर चुके है अद देखना यह है कि भई यह हमको ओवर्टेक करके आगे हम देखते हैं क्या होते हैं बाकि है यहां भी फ्रॉच्छ पीडिशन पर चल रहा होगा चलो यहां अपको आपको यहां इस वाले पोजिशन से व्यू में आपको दिखा देता हूँ और यहां से अंदर वाले जो नजारा है वो आपको जो देख लिए कैसा लग रहा है अं करता हूं कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है यह समझ में नहीं आ रहा है आखिर इसका हो कि नहीं रहा है अरे देखो यार यह पहले आ रही है और मुझे लग रहा है यह उवर्टिक कर जाएगी हमको गैस में आपको बताना चाता हूं वेवस टक के बारे में वेवस टक एक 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 इनेफटी गेम है जिससे प्लेजरस इंगेम करिंसी कमा सकते हैं एक्स टोकें के फॉर्म में इस में अब अपके डक का रहेरिटी जितना कम होगा वो उतना ही एक्स बनाएगा और आपका annual income 200% तक चला जाएगा wavesdug.com पे register करने करें सबसे पहले wavesdug.com slash login पे जाईए उसके बाद यहाँ पे sign up option पे क्लिक कीजिए उसके बाद यहाँ पे अपना email डालिए और यहाँ पे एक strong password create कर लीजिए फिर उसके बाद यहाँ पे confirm password कीजिए उसके बाद I have read इस पे tick mark कर लीजिए इसके बाद create account में क्लिक कीजिए एक capture आएगा इसको आपको ऐसे solve करना है करने के बाद में एक verification code आपकी email ID पे send किया जाएगा उस code को आपको यहाँ पे डालना है डालने के बाद तुरंत आपका account login हो जाएगा तो खेलना शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको ingame currency यानि eggs को buy करना पड़ेगा card के थुरू उसके बाद marketplace में जाकर आप अपने ducks को बेज भी सकते हैं या कोई order खरीद भी सकते हैं आपको पता है marketplace में सबसे महेंगा duck का price 14,000 डॉलर्स का है अब आपको बताते हैं collective farms के बारे यहाँ पे players existing farms के shares को buy कर सकते हैं और उनके income का कुछ हिस्सा ले सकते हैं वैसे collective farms ही आप शुरू कर सकते हैं क्योंकि यह investment सिर्फ 25 डॉलर्स का लगता है और आप उसका 200% तक कमा लोगा duckwards game खेल के earn करने के सबसे पहले आपको यहाँ से collective farm को choose करना पड़ेगा उसके बाद में play option पे click कीजी उसके बाद आपको यहाँ से एक j duck को choose करना है यहाँ पे आप तीन options देख सकते हैं एक है attack, एक है sniper, एक है helmet हम लोग attack पे click करके देखते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले हमको target चूज करना है अपने opponent का, यह है हमारा opponent और यह हम लोग तो इसका हम लोग इस वाले point को स्रेट करते हैं, अब देखते हैं और यह defend करता है कि नहीं करता है अरे यार, इसन दो defend नहीं किया, हम लोग ऐसे ही हार रहे है अर समझ में नहीं आ रहा है लेकिन यह point आप लोग जैसे जैसे जीते जाओगे न यह point आपको बढ़ता रहे है और ऐसे ही आप लोग earnings भी बाद में कर सकते हो और अगर आपको free में eggs लेना है तो जल्दी से waves duck के टेलिग्रम चैनल में जाओ और उनके social media activities में चाकर parties बिट करो अरे मैं यह तो बताना भूली गया waves duck अपने 6 महिने के anniversary के लिए एक लाख US dollar से भी ज़्यादा budget का giveaway चला रहा है जिसमें 1153 winners होंगे वो लोग gifts भेज देंगे जैसे ही उनका Twitter पे 100K subscribers complete हो जाएगा अगर आप भी entry करना चाहते हैं तो भाई description में link दिया हुआ है waves duck अपने NFT game के साथ sales volume में top 10 में जा चुका है इस game का सबसे manga duck 24,000 dollars में भिका है जहां एक average NFT duck का price है 10,000 dollars और एक का exchange rate है 1300 dollars active players का annual passive income 200% तक तो होई जाएगा और हाँ यह project developed किया गया है waves platform के दुआ मैं एक काम करते हो throttle को reset करता हूँ और दोबार से मैं acceleration करता हूँ चलो यार अभी देखते हैं काम करता है कि हाँ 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 guys अभी काम कर रही है दोनों ट्रेंस एक साथ में कर्व के side में जाती हुई हमारी ट्रेंस तो है थुरा थुरा करके acceleration करी रही है लेकिन यार दुख की बात यह जो महामन एक्स्प्रस है ना यह हमको overtake करते हुए आगे जा रही है और पीछे देखिए गार जी भी मजे से हस रहे है यार यह बहुत ही दुख की बाद यार राजधानी एक्स्प्रस को महामन एक्स्प्रस जीन ओवर्टिक मार दिया यह कैसे हो सकता है चलो यार अभी मैं आपको बताता हूं कि किसको कहते हैं स्पीड क्योंकि इतने देर से जो वैप सब्सक्राइब रहा था मुझे पता रही है क्या इसका विक्कत वगरा था पता नहीं चल रहा है मैंने थ्रॉटिल को इतने में रिसेट कर दिया करने के बाद में अच्छे से काम कर रहा है आपको सामने में लिखी रह आप में यह कोई बीसेट रहा है जिसका क्ली क्रॉसिंग चल रहा है यह देखोगा इस फाइनली अम लोग इस ट्रेंग को भी ओटेक करने ही वाले है आप लोग भी देखते जाओ है और मजा आ रहे ही नहीं आरा है आपको आज के एस एक्टिविडी में यहाँ दूर में आ आपको फैक्ट्री का भी नसारा अच्छे से दिखा देता हूं बाकियार हम लोग काफी तेजी से काफी अच्छे से ओवर्टेक मार रहे है वह वहाँ पे वह फ्रेट ट्रेंग का वैग ने लोको मोटिव लगा है काफी बड़ी सी फैक्ट्री है पता रही है किसका होगा य आपने देखा के जिए जब हमको ओवर्टेक कर रही थे ना इसका जो डियारिल वाले लाइट्स है वो ब्लिंक कर रहे थे तो काफी जादा रहा था उससे गाइस बाकियर यहां पे देखो कितने सारे बड़े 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 बिल्डिंग से और आज ना काइस हम लोग हिं हिंदुस्तान रेल्वेस हूट का ओल्ड वर्शन खेल में तो यहां पी स्टेशन का जो अपका जो लेबल्स है वो अम लोग और ने कर सकते ऑन करने से ही यह गेम क्रैस हो जाता है इसलिए मैं और ने कर पार हूँ यह देखो बाकि यहां पे कितने सारे लोकोमेंट मैं को ज बिल्पूल अलग अलग शेट्स के लग रहे हैं बाकि यहां पे देखो इस सैड में कुछ दिखाने के लिए आपको यह देखो एंड के साथ में दुरूंत एक्सपरेस पड़ी है यहां पे और हमारा स्पीड काफी तेजी से डिक्रीज हो रहे है और यहां पे एक हमसावर इसका पैरलल में चल रहे है यह रुकी भी है नहीं यह बस अभी रुकने वाली है यह अभी रुक रही है यह अब है तो इक और अपको दिखाना भूल इया तो यह अपने नोटिस किया था तो मुझे कमेंट से बताना मत बूलना और उस सेट में अगर आप देखेंगे तो एक BTPN वाली freight train थी और यह देखो 15657 ब्रह्मा पुत्र मेल का क्रॉसिंग चल रहा है हमारे राइट साइड से बगेर हॉन्ट तुम्हें बजा रहा हूं लेकिना को लगता है धन से सुना ही नहीं दे रहा है तो अगला जो हमारा है वही हमारा आज का लास्ट है जो कि है निव डेली स्टेशन तो निव डेली आने में बस 27 किलोमेटर्स बाकी है तो जल्दी से हम लोग स्पीड अप करते हैं और यहां पे देखिए एक EMU ट्रेन मुझे नजर आ रहा है आप लोग जड़ा देख लिजेए यह कोई EMU ट्रेन जो कि शायद से निव डेली से आ रही थी और यह सामने वारे स्टेशन पे इंटेर करने के वक्त में इसको रेट सिंदल मिल गया पता निए अर सामने का जो ट्रैक्स था वो तो शायद से क्लियर उतना नहीं था आपने देखा नहीं पर कितना ज़्याद रश था पता नहीं कौन सा स्टेशन था गाजिया बेश्टेशन था शायद से प्याइब लिए नजारा कैसा लग रहा है इस नजारा के लिए एक लाइक टोपना दो बनता है प्रूट पर सारा क्रेडिट जाते हैं हमारे मुदित प्रनाएजी को कि उन्हों रे इतना अच्छा वाला रूट बनाया है बाटी आप लोग यह देखो यार तू टू फोर त्री सिक्स एंडिया लिस बंदे भारत एक्स्परस का भी क्रोसिंग आप लोग अच्छे से इस रूट पर सीनिर की मैं बात कर रहा हूं आप देखके समझ में आपको आई रहा होगा कि कितना ज्यादा इंपोर्टेंस देकर हर एक चीज को परखा गया है ताकि यूजर इस्पीरिंस काफी ज्यादा अच्छा रहे बाकि यहां का स्पीड लिए 100 है लेकिन हम लोग 125 कि वाव की स्पीड से जा रहे आप टेंशन मद्दों आम लोग स्पीड को कंट्रोल कर लेंगे और पीछे के सट खर नजारा मैं आपको दिखा के आता हूं कुछ दिखाने लाएक है क्या नई नई अभी तो कुछ भी दिखाने लाएक है नहीं वैसे फिलाल दो बाकि लगता ह करना बड़ेगा यहां वे देखनी के साथ में एक मिक्स कंटेनर वाली प्रेट रहें मतलब इसका बिल्कुल कलरफुल वाला कंटेनर प्रेट है काफी अच्छा लग रहा है देखने में आपको कैसा लग रहा है किर जो भी है हम लोग ना काईस स्पीड को घटाना स्टार कर पहले देखो यह काफी तेजी से जो स्पीड है ना वो हमारा डिक्रीज होना स्टार्ट हो चुका है सामने से लिग गुड्स्रेंट का क्रॉसिंग होने जा रहा है वैक राइन के साथ में यह भी कोई टैंकर वाली फ्रेट प्रेट प्रेन है यह वील स्टिप क्यों हो रहा ह प्रोटल तो हमारा जीरो है ना तो यह बील स्टिप होने का क्या मतलब है बताओ यार इसको क्या का है यह हर वक्त में यह अपना काला जादू दिखान में वेस रहता है उपर से देखो यह कितना जादा स्पीड हमारे इसने डिक्रीज करवा दिया कापी तगडी वाली जो लोग बस रुकने ही वाले हैं हमारे रेट सिंगल के बिल्कुल सामने में चलो यार देखते हैं और अंदर का मैं नजारा को दिखा जाता हूं यह वैप सवन लोकुमोटिफ का इंटेरीर है तो इसका भी इंटेरीर आप लोग देख लो काफी बैतरीन इंटेरीर है आ मुझ संग्ण मैं कांपिस्ट जादा सामने में आचुका यह दो यह बड़ा सा फ्लाइर किसका वाई यहाज है मालिक जो की इतने बड़े-बड़े व्लाइड के सामने में बीड किया हुआ है यह है कब तक जाकर हमको रूकना पड़ता है हमारे ठ्रेन को थोड़ असा का इसम उस यह स्पीड ज्यादा ही कम लग रहा है मेरे को अधिको हलका सा कर्व सामने आ रहे हैं बाकि आप लोको मोडिक कैसा लगा आप सबीको तो कापी अच्छा लगा इस लोको मोडिक वैसे अभी कॉनसा स्टेशन हां श्रहीवाबाद हो अब मुझे लगता है श्रहीवाबादी जिसका की वैप पाइप अमूल वाला लोको मोडिव लगा हुआ है आपको भी दिखा होगा और इसके जो एलेजबी कोचेस है यह काफी ज्यादा रियानिस्टिक लग रहे है यह दिवाकर अरोरा जी के कोचेस है जो की काफी बहतरीन डिपेंट करते हैं साथ साथ में वह का काफी दिन से तो मैं उनका एक एक खेला ठाहिक एक यह दू एक खेलाा था उनका अपे Şu काफी जाद बैठीन आक था यह से बताना उनका यह खेलना चाहिए आग या नहीं खेलना चाहिए तार मिशे बताना मैं जरूर से खेलूंग यह यह एक dem Turner वाली फ्रेट ट्रेन है जो कि बैग नेन के साथ में बागी हम लोग सही बाद पेंटर हो चुके हैं किसी को उतरना या फिर कुछ खाना दवर जाओ उतर जाओ जाकर खालो कि हम लोग यहां पर पतानी कितनी देर तक रुखने वाले और राजधानी होने के बावजूत भी पत गाइस आपको दिखाई दे ही रहा होगा थोरह सामने में जाकर गाइस हम लोग देंगे पीछे का नजारा हम लोग देख रहते हैं आप पीछे का नजारा बिल्कुल सही है पूरा ट्रेन हमारा एंटर हो चुका स्टेशन के अंदर में और बस तो पिर देर किस बात की चलो यहां पर रोख देते हैं अब है ट्रेन को यह एक अंचेडिmist हर्ण हम लोग करने वारे हैं ओको ड् effect करम स्टेशन के और कैसी यह जो route है ना बिल्कुल real based पे route है यह बिल्कुल असली दुनिया जैसा इसका distance है चलो यार फाइनली हम लोग शहीबाबाद पे रुख चुके हैं और यहाँ पे देखना है कि कब तक जाकर हमको आगे जाने का जो signal है वो हमको मिलेगा देखते हैं रेट सिगनल पे अम लोग वेट कर रहे हैं शहीबाबाद कर स्टेशन बोड आप लोग देख लो और इस स्टेशन का जो नजारा है वह तो दिखाई दिया था ना यहाँ पे स्टेशन में टैंकर वाली फ्रेट ट्रेन है और बाकी और कुछ खास स्टेशन पे दि यह तो काफी तेजी से क्रॉस कर रही है यह ट्रेन स्टेशन से और हाँ आपको बीन सिंगल मिल चुका चलो यार अब लोग अब लोग एक बार होन बजाके न यहां से जल्दी यल से डिपार्ट करते हैं होन कैसा लग रहेगा इस आप सभी कमेंट से बताना मत बूलेगा चलो यार अभी हम लोग यहां से डिपार्ट करते हैं कौन सा होन आपको सबसे ज़्याद अच्छा लगागा इस आज के दिन में वो भी मुझे बता देना गा इस कमेंट से बाकि मैं आपको अभी डोर वीव से नजारा दिखाने वाला हूँ डोर वीव का जो मजा है न वो भी आप लोग देखने वाले हो कि बाई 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 श आपने देखी लिया होगा इंटेर कैसा लगा आप सभी को कमेंट से बताना मुझे विल्कुल भी मत भूलेगा इंटेर देख लो यहां से बैट के भी नजारा का जो आनन्द है वो आप लोग ले लो बता दो कमेंट में कैसा लगर नीचे से हाइवे जा रहा है चोटा मोठ अब लोग वापस से आ चुके हैं यह देखो ट्रैक्स चेंज वाला जो कर वह ना वहारा शुरू हो चुका है अभी बहुत जल्द हमारा ट्रैक्स तो भी जाएगा चलो इतने में मैं वापस से लोको मोडिव के पास मेंने के चलता हूँ और यह लोको मोडिव हमारा काफी जाता अच्छा लग रहे हैं यहां से देखो है लोको पाइलिट भी बैठे हुए है अगता है सामने से कोई ट्रेन आ रही है गईस मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूं कि कौन सा ट्रेन है यह यह वन टू-004 न्यू-देली लकनो श्वन शवन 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 लोको मोडिव है जिसमें की शताती के कोचिस लगे हुए हैं जो कि जाइर सी बात है ब्लू करनर के पूरा इसका लिवरी बना हुआ है और यहां से 19.4 किलोमेटर्स बाकी है गाइस न्यू-डेली आने में और बाकी है और मैं जैसे यहां पे देख रहा हूं ना मेरा आख न लग रहे है ना हमारा एक दम मस्त वाला लोको मोडी खैर जो भी है चलो फीचे के सट में चलते हैं और एक्सलेशन पावर को और ज्यादा बढ़ाते हैं गाइस क्योंकि ट्रैक्स चेंज बगेरा जितना भी थाना सब कुछ अमाना हो चुक है कंप्लीट और अभी एक सोगा लिमिट देखे रहाए है अब ही पता है एक सो के अंदर में रहना भोवी मुझे पता है खर चलते है यह देखो नीचे से कोई एक रिवर टाइप का कुछ है छोटा मोटा रिवर है इसके ऊपर से होते होते हम गुजर रूपर से ही क्या बई यह कोई हाई वे होगा शाय से कि यह चाहर तक मुझे लग रहाए और सामने अभी शायद से अनन्ध वियर शिशन आने वाला है न…"headed by यह आगे नहीं बड़ पाड़ी है, यह पता नहीं किस साइट से जा रही है, अनन्दवियर की साइट से यह ट्रेन आ रही है, वैब 7 के साथ में यह ट्रेन है, छोटी से ट्रेन लगते हैं, छोटी सी नहीं है, 16-18 अप्रॉक्सिमिटली इसके कोचिस होंगे, कोचिस का जो नजारा मैं आपको दिखा देता हूं, पटना राजधानी, पटना तेजस राजधानी, इसका जो नजारा है, आप सबी को कैसा लग रहे है, बाहिर हम लोग दिल्ली वाले से इंटर करने वाले, क्योंकि आपको साइट में देखकर पता चली रहोगा, इतने बड़े- सब नजर आ रहे हैं, कि मैं आपको क्या बता हूं, इस दम बिल्कूर रियल वर्ल यसा फील आ रहा है, ऐसा लग रहे है कि हम लोग रियल वर्ल में आ चुके हैं, और यहां पे सामने से एक और ट्रेन का क्रोसिंग उने जा रहा है, गुड्स 3 लिखा हूँ है, मैं तब कोई बाकि यह जो बिल्डिंग्स है, इसका जो नजारा है, मैं को क्या बता हूं, इतना ज़्या था मुझे मज़ा आ रहा है, अगर आप भी खेलते हैं, तो आपको भी पता चलता है, असली मज़ा मतलब कैसे आ रहा है, यह देखू, शाय सी यह है अनन्द वियार स्टेशन, अन दो आईसे ट्रेंज यहां पर रुके हुए है, बाकि स्टेशन खाली है, पूरे, सामने के साड में यह एक वैप 4G नजारा आ रहे है, यहां पर मेरे को, और यह देखो हम लोग यहां से क्रॉस कर रहे है, नजारा कैसा लग रहा है, बताना गाइस, नजारा कैसा लग रहा ह तो आर, फ्री में बिल्कुल, मैं आपको अनंद वियार स्टेशन भी, मैंने आपको घुमा दिया, उपर से देखिया हाईवे है, अर यह मेट्रो टेन है न, वा यार, मेट्रो टेन का भी यहां पर देखे रखा है, मुदित प्रनेज जी आर, आपका मैं क्या ही बताओ यार आपका मैं जितना अच्छा बताओ यार, उतना नया नया अच्छा चीज और मुझे दिख रहा है, तर बहुत ही बैतरीन उन्होंने काम किया, आपने देखा, मेट्रो टेन हमको दिखा कुछ दिर पहले, तर मेट्रो ब्रीज का जो नजार है, वह सब कैसा लगा, कमेंट से बाकि यहां पे देखो हमसाफर एक्सप्रेस, यह कोई कोच के रियाड है, अनंद वियार का शाय से कोच के रियाड ही है, और यहां पे हमसाफर एक्सप्रेस बेट कर रही है, चलब हर हम लोग 100 किलोमेटर परावा के स्कुटिंग पहुच नहीं वाले है, यह बैक सेवन, ट न्यूडेली के पास में पहुच रहेना, उतना जो है न हमारे FPS लगातार कमते चला जा रहा है, मंतब न्यूडेली सेक्शन में इतना ज्यादा भड़वड़ी सीनरी वगेरा एड़ करके रखा गया है, कि यह बदर इसको कितना मिलेगा, 10 या 12 या 8 या 9 ऐसा मिलेगा FPS, तो सामने आपको बहुत ज्यादा हैंग वगेरा मिलने वाला है, तो आप लोग कुछ माइंड बद करना, क्योंकि यह बदर इसका सिस्टम का है, मेरा सिस्टम तो ठीक है वाई, कम्प्यूटर का, लेकिन स्टिल यह लोट नहीं ले पाता है, यह शाय से ओपिन रेस का प्रॉब पास आचों के न्यू डेली के बस 13 किलोमेटर्स के आजपास बचा हुआ है न्यू डेली आने में, होंख हमारते वे हम लोग काफी तहीं से आगे बढ रहे हैं, चली जल्दी से बोह पर पहुंच जाते हैं, यह आचों के बोह पर ग्यूपर एक काम करता मैं आपको इंटेर अरे इसका जो बैक पूर है ना इसमें साइड में P4 साइड पॉंट लगा हुआ था अपने नोटिस किया तक है चला हम लोग साथने के साइड में चलता है और पता नहीं है अभी कोई क्रॉसिंग वगरा और होने वाला है कि नहीं होने वाला है स्पीड हमारा अल्मोस्ट 113 टू 115 किमिटर पढ़ा है और ज्यादा एक्सलेशन नहीं करेंगे इत्मा स्पीड थीक है इससे ज्यादा एक्सलेशन नहीं करेंगे यह थोरा बहुत स्पीड ब्रेक वागरा तो चलता ही है ना गेम में बाकि देख वारी बिल्दिंग से भी मैं अच्छे से घूमा नहीं हो ना तो मुझे पता नहीं है उस साइट कर ना जारा कैसा लेकिन यह देख कर ना मुझे ऐसा लग रहा है मैं सच में अच्छा वाला रूट बनाके रखाया और मुझे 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 प्रने जी कह रहे थे कि अभी तो उनका अपडेट भी आया यह देखो 1207012 शताब्दी एक्सप्रस का क्लॉसिंग देख लो यह शाहिद से वैप 5 के साथ में आ रही है हाँ वैप 5 P5 साइट लोकोमोडिक के साथ में और यह वोड़ाफोन वाले कुछ-कुछ शताब्दी इसमें लगे हुए थे और यह बता नहीं कॉन से स्टेशन आप यह लग रहा है कि हाँ भई हम लोग देश की राजधानी नई डेली पर एंटर करने वाले हैं बहुत ही जल्द आस पास का नजारा देखके मैं यह और ज्यादा कंफर्म हो रहा हूं कि हाँ अब आप लोग बता हुए रियल वर्ल्ड में ऐसा ही क्या होता है आपको लग रह है ₂bu और आप कोई बहुत बाड़ा स्टेशन आने वाला है बहुत बढ़े करने है कि वैर आपको बहुत में डिखा से चार घ्र यहां से जो यह कर वाला सेक्ष्षन है इसका भी नजारा आप देख लो हमारी ट्रेन जारी है सामने के साइड में पीछे का भी नजारा देख लो देखो है तेजस राजधानी एक्सप्रेस शाहिए से 18 ए 19 कोचिस होंगी हमारी यहां फे 21 कोचिस भी हो सकते हैं वह देखो साम शेरी पंजाब क्यों रखा हुआ था बई पंजाब के साइट से क्या लोकोबोडी हो सकता है जो भी है अभी हम लोग बस बहुत जल्द इस पहुंचने वाले हैं न्यू डिल्ली पे हम लोग स्पीड को थोड़ा सा और इंक्रीज करते हैं और इस पता नहीं यहां पे क्यों थो किलमेटर का लिमिट रखा गया है आठ्ञा अ एयाप क्योटा को चोटा मोटा सा काफी जीए इस एक अशिव कर रहे है अप्रीश को नजारा और कमेंट्स कैसा लग रहे है आप सभी को सब्सक्राइब लेकरे के चैक्छ key 빼 tap बीट वर्हीन कमेंट्स में कैसा लग रहां और बाकि यहां बैजजी कोई इक एक इलिक्टन सब्स्टेशन नज़र आ हरे और सामने में ये देखो ये अम लोग किस ट्रैक्स पे जारहें आपको पता है गया जो left side वाला जो track था आपको किस side में जा रहा है मुझे पता नहीं है किस side में जा रहा था फिर जो भी speed limit काफी जाधा कम है हम लोग speed को जल्दी से decrease करना पड़ेगा और बाकी यहां पे आप लोग देख लो EMU का crossing होने वाला है सामने के side से लगता है यह जो EMU है ना यह डिल्ली से डिपार्ट करते वे आ रही है आगे बढ़ रही है यह इसका भी crossing आप लोग देख लो और शायद से सामने में शिवाजी नगर और और वो सब आने वाले सेशन आने वाले मैं जल्दी से मैं डिक्रिस करवा लेता हूं यह देखो यह और ICF राज़ारी टैप पर कोई ट्रेन लग रहा है मुझे जो कि मेरे को लेट साइड में दिखाई दे रहा है आपको भी दिखाई दे रहा गया मैंना स्पीड को रेड्यूस कर वा लेता हूं यह इसका तो डब्लूडीम 3D लगा हुआ है इसको वहीं पर रोग दिया गया है पता नहीं इसको रोग दिया गया है वहीं पर और आगे अभी बहुत जल्द हम लोग एंटर करने वाले खुदक नजारा है देख ़ो एर सांटर कर लोग गर कितना अच्छा और बैतरीन वा ला नजारा बनाकर रखा गया यह कोई train है, ICF train है, जिसको की, जिस सामने के शिवाजी नगर पर शाय से रोका गया है, यह सामने माला शिवाजी नगर ही है ना, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है, यहीं पर जाकर हमको red single दिखाई दे रहा है, और यहीं भी जाकर हमको रोकना भी है, और आप नोटिस कर रहे हो जैसे signal मिलेगा, उसके बाद में तुरांट हम लोग डिपार्ट भी कर लेंगे, और बाकी यहां पर देखोई यह वैक सविन, इसका लोको मोटिव लगा हुआ है, जिसको की आगे जाने का signal नहीं मिले, आपको देखके पता चल रहा होगा, कि उसका भी red signal सामने दिख रहा ह जैसे signal मिल जायागा गाईज हम सबको, चलो है, फाइनली signal हमको मिल चुका है, मैंने throttle को पूरा बढ़ा दिया आगे, और अभी देखते हैं, यहां से जो 30 का limit है, आगे जाने के लिए, तो ज्यादा तो हैर हम लोग acceleration भी नहीं कर सकते, 30 के अंदर में रहना पड़ेगा हम काफीद अच्छा लगा, और हाँ नियू डिली पे एंटर करने का टाइम था, सुबह के 7 बचके 40 मिनट का, लेकिन हम लोग ने इसको पहचा है, 7 बचके 45 मिनट पे, अल्मुस्ट पांच मिनट का डिले वह, इतना डिले तो चलता ही है, जब रेलवे गेम स्टार जैसे हो नहीं है, खेर जो भी है, चलो यार, सामने में मैं आपको दिखाता हूँ कि नजारा कैसा है, जो नजारा है वो मैं आपको सामने से दिखाता हूँ गाइस, नियू डिली स्टेशन यहां से हमको दिखाई देर है, तो चलो यार, अभी हम लोग पाइनली अराइव कर चुक यह सब कुछ आपको कैसा लगा आप सब कमेंट्स में बताना बिल्कुल भी मन बूलेगा और अगर आपको अच्छा लगा होगा तो भई एक लाइक जरूर से ढोक देना बाकि न्यू डेली का जो यह स्टेशन है ना कितना ज्यादा रियालिस्टिक लग रहा है थोरा खाली- वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर से ढोके जाना तो ठीक है गाइस अभी मैं आपसे फिर मिलूंगा किसी और अगले वीडियो पे अब तक लिए सायना आरा और बाई